दोस्तों जय हिंद। आपको आज जो है पढ़ाएंगे दोस्तों उस टॉपिक को जिस टॉपिक में अक्सर बच्चों को दिक्कतें होती रहती हैं। ख़ास तौर पे ये टॉपिक ऐसा होता है जो आपको बड़े-बड़े कंपटीशन में भी जो है कहीं ना कहीं समस्याएं होती हैं। निश्चित रूप से ये आपकी इंग्लिश को जड़ से मजबूत करेगी। बस आपसे वादा इतना है कि आप कंटिन्यू जो है लगे रहिए, वीडियो को जो है देखते रहिए, अपने दोस्तों में शेयर करें। Synthesis में जो है हम क्या है आज सीखने जा रहे हैं, क्या सिंपल, क्या सिंपल सेंटेंस, क्या सीखने जा रहे हैं, सिंपल सेंटेंस सीखने जा रहे हैं। क्या चीज़ सीखने जा रहे हैं, सिंपल सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस में जो है क्या है कि बहुत सारे नियम हैं, कितने, बहुत सारे नियम हैं, लेकिन आज जिस हम रूल्स विशेष की चर्चा करने जा रहे हैं उसका नाम है आपका क्या, participle. क्या नाम है, participle. Participle का मतलब होता है कृदंत। क्या होता है, कृदंत। Participle कितने होते हैं थोड़ा सा इसके बारे में हम जानकारी कर लेते हैं कि participle हमारे जो है पहला आपका होता है, इसको हम बोलते हैं प्रेजेंट। क्या बोलते हैं, present participle. क्या बोलते हैं, present participle. क्या लेंगे, प्रेजेंट पार, present participle. तो अब आपने देखा दो, अब आपने दो, दोस्तों देखा कि रूल्स फर्स्ट हम जो है किसकी बात कर रहे हैं, participle, यानी present participle हमारा हो गया। इसके बाद आपका जो है क्या आता है, कौन सा आता है, इसके बाद आपका आता है पास्ट, कौन सा, past participle, कौन सा, past participle आता है। इसके बाद आपका आता है जो है कौन सा, परफेक्ट, कौन सा, परफेक्ट participle, कौन सा आता है, परफेक्ट participle. तो अब आपको पता लगा कि जो हमारे सिंपल सेंटेंस के हम रूल्स पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है participle. और participle में जो है हम तीन पढ़ेंगे, present participle, past participle और कौन सा, परफेक्ट participle. तो यहाँ दोस्तों आपको ये तीनों बेस्ट वे में मिलने वाला है। यहाँ पर हम पहले की चर्चा करेंगे, किसकी, पहले की चर्चा करेंगे जिसको हम बोलते हैं present participle. क्या बोलते हैं, present participle. क्या, present participle. तो अब present participle को हम जो है सीखेंगे। तो दोस्तों वीडियो को जो है शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक करो और जो है इस पर कमेंट करिए कि ये इतना जो अभी तक आपने पढ़ा है कैसा लगा, गुड, वेरी गुड, बैड, कैसा लगा वो जरूर। में क्या आता है कि present participle कहता है क्या कि आ, पहला कार्य, कौन सा, पहला, कौन सा, पहला कार्य के होने, होने के उपरांत, पहले कार्य, पहला कार्य के होने के अल्प कितने, अल्प समय, अल्प समय बाद ही, या अल्प समय को बोल सकते हैं अत्यंत, क्या अत्यंत अल्प, अत्यंत अल्प समय बाद, या क्या बोलते हैं क्षणिक, क्या बोलते हैं क्षणिक पल, क्षणिक समय। तो अब आपको पता लगा दोस्तों कि present participle में क्या होता है कि अल्प समय बाद या अत्यंत अल्प समय बाद या क्षणिक समय के बाद ही जो है, बाद ही क्या हो कि दूसरा, कौन सा दूसरा कार्य जो है क्या हो, दूसरा कार्य आरंभ हो जाए, क्या हो जाए, आरंभ हो जाए, ठीक, आरंभ हो जाए। तो अब आपको पता लगा कि present participle में दोस्तों आपने क्या पढ़ा कि present participle वह है जिसमें पहला जो कार्य है उसके होने के अल्प समय बाद, यानी तुरंत ही बाद, ज़्यादा समय ना लगे, दूसरा अगर कार्य क्या हो जाए कि आरंभ हो जाए, तो एक कार्य के समाप्त होने के तुरंत बाद अगर दूसरा कार्य समाप्त होता है तो वहाँ पर present participle का प्रयोग करते हैं। पहला लक्षण हो गया, ये तो आपका क्या हो गया, ये आपका फर्स्ट हो गया। सेकंड क्या कहता है कि सेकंड आपसे क्या कहता है, सेकंड नियम कहता है कि अगर जो है इनके जो सब्जेक्ट हो, क्या हो, सब्जेक्ट जो है वो सब्जेक्ट जो है एक हो, क्या हो, सब्जेक्ट एक हो, यानी सेंटेंस चाहे जितने हो लेकिन सब्जेक्ट कैसे हो, एक हो। तो दूसरा हो गया। तीसरा क्या कहा जाता है कि अगर आपका जो है पहला जो, जो कार्य पहले हो, जो कार्य पहले हो, जो कार्य क्या पहले हो, उसके जो वर्ब होते हैं, यानी वर्ब जो हैं इनको हम किसमें, प्रेजेंट, किसमें, present participle, किसमें, present participle में इसको चेंज कर लेते हैं। यानी जो कार्य दोस्तों पहले होता है उसको हम क्या करते हैं, यानी कि जो कार्य पहले होता है दोस्तों उसको हम, जो कार्य पहले हो उसके वर्ब को हम present participle में बदल लेते हैं। अब बात आती है present participle माने क्या होता है, आता है ना दोस्तों कि present participle माने क्या होता है। तो यहाँ पर हो गया present participle मतलब क्रिया में क्या आईएनजी लगा लेना, यानी कि वर्ब को जो है क्या है, वर्ब कोई भी दिया हो उसमें पहले सेंटेंस जो काम पहले हो रहा है, यानी जो सब्जेक्ट का जो पहले एक ही सब्जेक्ट होगा तो जो कार्य पहले हो रहा है उसका जो वर्ब है present participle बना लेना है, यानी उस क्रिया को क्या करना, आईएनजी में बदल लेना। तो यहाँ पर present participle में क्या होता है कि एक क्रिया जो है, यानी कि यहाँ पर आप देखो तो इसको हम बोलते हैं फिनिट, क्या फिनिट वर्ब, क्या लेंगे फिनिट वर्ब, यानी कि यहाँ फिनिट वर्ब क्या है कि एक सब्जेक्ट हो, क्या हो, एक सब्जेक्ट हो, और दूसरी बात क्या हो, एक ही, एक ही जो है वर्ब हो, यानी एक सब्जेक्ट के एक वर्ब हो, राइट। बाकी अन्य जो होते हैं किसके, अन्य जो वर्ब हों उनको, अन्य वर्ब को हम किसमें, present participle के रूप में चेंज कर दें, यानी कि अन्य वर्ब को हम एडजेक्टिव या एडवर्ब के रूप में बदल लेते हैं। तो ये हमारा जो प्रोसेस होता है इस तरह से, तो अन्य वर्ब को हम किसमें, present participle में बदल देते हैं। तो ये हमारा मेथड है कैसे present participle. तो ये दोस्तों हमारा क्या था, कॉन्सेप्ट था। कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आया है तो वीडियो को जो है स्किप मत करिएगा, कंटिन्यू देखिएगा, ये वीडियो आपके लाइफ को चेंज करेगा, खास तौर पे synthesis जिसमें present participle आज आपको पढ़ाया जा रहा है। तो एक कंप्लीट कोर्स होगा जो है present participle का, जिसमें आपको इस वीडियो से जो है लर्निंग बेहतर मिलेगी और कंपटीशन के एग्जाम में आपको बेहतर नॉलेज मिलेगा। तो दोस्तों ये आपका अपना प्यारा चैनल है स्टडी at ghar par, आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकॉन दबाना कभी मत भूलिएगा, क्योंकि अगर वो आप भूल गए ना तो फिर जो हमारे वीडियो आते हैं नोटिफिकेशन उसका आपको नहीं मिल पाएगा, फिर जानकारी नहीं होगा और आप चूक जाएंगे। कहते हैं ना कि चूक ना जाना, एस जे एकेडमी में आना। तो सिंपल सेंटेंस बनाना है। यहाँ पर आपने देखा कि पहला सेंटेंस जैसे मान लो सब्जेक्ट हो गया, हेल्पिंग वर्ब या यहाँ वर्ब हो जाएगा प्लस ऑब्जेक्ट, तो ये हमारा क्या है, ये फर्स्ट सेंटेंस हो गया। क्या हो गया, फर्स्ट सेंटेंस हो गया। तो अब यहाँ पर आपको दूसरा, दूसरे सेंटेंस के रूप में हमें क्या पता लगा कि यहाँ पर आपका सब्जेक्ट हो जाएगा, हेल्पिंग वर्ब या वर्ब और ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हो गया, ये दूसरा सेंटेंस हो गया। तो नियम क्या कहा था वो ध्यान दीजिएगा कि अगर पहला जो वाक्य है इससे ये पता लगे कि ये जो कार्य है अगर इस कार्य के तुरंत, क्या तुरंत बाद ही, या तुरंत का मतलब क्या, अल्प समय बाद, अल्प समय बाद ही, यानी तुरंत या अल्प समय के बाद ही ये जो दूसरा कार्य है, ये वाला जो कार्य है, यानी ये फर्स्ट कार्य जो हो रहा है इसके तुरंत बाद या अल्प समय बाद जो है दूसरा कार्य अगर स्टार्ट हो रहा है, शुरू हो जाए, शुरू हो जाए, तो यहाँ पर वाक्य कैसे बनता है, present participle के द्वारा बनता है। अब आपको दोस्तों बताते हैं कैसे। जैसे यहाँ पर आप क्या करेंगे कि यहाँ का जो वर्ब या क्रिया होगा इसको हम present participle में कर लेंगे, यानी आईएनजी में लगा लेंगे। अब यहाँ जब क्रिया को आईएनजी रूप में कर लेंगे, present participle रूप में बन रहा है, और जो ऑब्जेक्ट है उसको लिखेंगे, यहाँ कामा हो जाएगा, जो इधर का सब्जेक्ट है यहाँ पर सेम लिखेंगे। यहाँ ध्यान देंगे, अगर ये जो आपका है, अगर ये प्रोनाउन है, क्या है जी, अगर ये आपका प्रोनाउन है तो यहाँ भी जाहिर सी बात है आपका क्या आएगा, प्रो।
क्या आएगा यहाँ, प्रोनाउन आएगा, राइट। तो ये भी प्रोनाउन, दोनों प्रोनाउन है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पर आपका नाउन आया है कोई और यहाँ पर इसी नाउन का यहाँ पर क्या आ गया है, प्रोनाउन आया है, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ जो नाउन होगा उसको क्या करेंगे, यहाँ पर जब ये हटेगा यानी कि इस सब्जेक्ट को आप हटा लेंगे, यहाँ जो सब्जेक्ट है इसका जो हेल्पिंग वर्ब भी अगर दिया है वो भी हट जाएगा, तो क्रिया को आईएनजी में बदलेंगे तो क्रिया में आईएनजी हो जाएगा। ये से नो। थोड़ा दोस्तों ध्यान देना, क्या है, अंडरस्टैंडिंग तभी अच्छी होगी जब आप हम लोग एक दूसरे को समझ पाएंगे। तो यहाँ पर क्रिया में क्या हो गया कि क्रिया आईएनजी हो गया, ये सब हट गया। अब यहाँ ऑब्जेक्ट आ गया। अगर देखिए प्रोनाउन है तो ये सब्जेक्ट सेम टू सेम जो है हमारा यहाँ पर आके वो सब्जेक्ट बन जाएगा। लेकिन अगर ये प्रोनाउन है और ये प्रोनाउन है तो यहाँ पर ये प्रोनाउन हट के इसके स्थान पे जो है यहाँ पर हम किसका प्रयोग करते हैं, यानी कि इसके नाउन को यहाँ पर लिखते हैं। किसको, उसके नाउन को लिखते हैं। तो नाउन को लिख देंगे और बाकी जो भी यहाँ हेल्पिंग वर्ब या वर्ब या ऑब्जेक्ट है उसको हम लिखते हैं। तो इस तरह से हमें पता लगा कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट प्लस यहाँ पर कॉमा हो जाएगा आपका, और उसके बाद जो सेकंड सेंटेंस है उसको हम ज्यों का त्यों उतार लेते हैं। तो दोस्तों ये सबसे बेस्ट और सबसे प्यारा वीडियो आपके लिए होगा और इतने इजी वे में आपको बताएंगे कि आपको वाक्य देखते ही तुरंत समझ में आ जाएगा कि कैसे हमें बनाना है। तो इसको जो है एक शॉर्ट स्किल ले लीजिए ताकि ये जो है आपके दिमाग में स्ट्रक्चर छप जाए और आप बढ़िया से घर पे प्रैक्टिस कर सकें। दोस्तों जैसा कि आपने देखा, जैसे यहाँ पर लिखा है, मान लो क्या लिखा है कि ही सा, ही सा ए लायन, क्या लिखा है, ही सा अ लायन, और फिर क्या लिखा है, ही रैन अवे, क्या लिखा है, ही रैन अवे। अब देखिए ये दो सेंटेंस है दोस्तों, जहां पर आपने देखा कि ही सा अ लायन और ही रैन अवे। पहला काम बताइए भागने का होगा कि पहला काम देखने का होगा? भाई पहले अ, क्या होते हैं कि पहले मुलाकात होगी कि पहले जो है सेपरेशन हो जाएगा, अलग होने की बात होगी। तो पहले मुलाकात होगी तब ना अलग होंगे, नहीं तो पहले से तो अलग सब ही है। तो यहाँ पर आपको क्या कह रहा है कि यहाँ पर ही सा ए लायन और ही रैन अवे। तो उसने क्या कहा कि ही सा लायन, कि उसने जो है शेर को देखा और ही रैन अवे, वह भाग गया। तो जब शेर को देखा तो इसे खड़ा था, आओ हम चिन्हेंगे तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, ऐसा वो बोलेगा, चीर फाड़ देगा। तो तुमको क्या करना है कि एक्शन को ध्यान से देखना कि कैसा है। तो लिखा कि ही सा ए लायन और ही रैन अवे। तो यहाँ पर आपने देखा कि दोनों का सब्जेक्ट एक है। ऐसे ही आप देख लो, जैसे मान लो लिखा है कि राम, क्या लिखा है, राम लिखा है कि राम ईट, क्या लिखा है, राम एट, हेलो क्या लिखा है, राम एट फूड। और फिर लिखा है कि ही वाश्ड, क्या ही वाश्ड और क्या हिज हैंड, ये तो लिखा है राम वाश्ड कि ही, ही वाश्ड हिज हैंड। तो दोस्तों आप बात समझो मेरी, कैसे बनेगा। यहाँ आपने देखा कि ए प्रोनाउन है, ए भी प्रोनाउन है, दोनों ही तो प्रोनाउन है, यस या नो, कमेंट में लिख के बताओ जी। तो यहाँ पर आपको पता लगा कि ए प्रोनाउन है, ये भी प्रोनाउन है। अब यहाँ पर ए प्रोनाउन खत्म हो गया क्योंकि काम इसमें पहले हुआ है। तो जिस काम को पहले किया गया हो उसके तुरंत बाद जब दूसरा काम शुरू हो या अल्प समय बाद शुरू हो तो वहाँ present participle होता है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो गया, सा जो है ये तो वर्ब का सेकंड फॉर्म है। तो आपको ये भी आना चाहिए कि क्रिया में आईएनजी कैसे लगाते हैं। अगर दोस्तों आपको क्रिया में आईएनजी लगाने नहीं आता ना, तो कसम से बता रहे हैं कि सबसे बेस्ट तरीके से आपसे बताया गया है कि आपको हम जड़ से अंग्रेजी मजबूत करेंगे तो आईएनजी लगाने का नियम जो है प्लेलिस्ट में दिया गया है, या चैनल पे जाइए और वहां से वीडियो देखिए आईएनजी कैसे लगाया जाता है, वहां आपको आईएनजी लगाने का तरीका मिलेगा और आपकी लाइफ में अंग्रेजी जो है पावरफुल हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या है, सा लिखा है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है। जब इसको present participle में करेंगे तो सा जो लिखा है, सी माने देखना, क्या होता है, सी माने देखना, और इसी में हम आईएनजी लगाएंगे। कभी कभी क्या होता है कि जो सा लिखा है उसी में S A W I N G लगा देते हैं, बकलोल कहीं के। बाद में होता है हमारा गलत, हमको आ नहीं रहा है, तो कैसे आएगा जब आपको आईएनजी लगाने का नियम नहीं मालूम है, क्योंकि आईएनजी तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म लगता है ना। तो वीडियो जरूर देखिए उसको। तो हो गया कि सी में आईएनजी जोड़ गया, सीइंग ए लायन, क्या हो गया, सीइंग अ लायन अ कामा। अब देखिए यहाँ पर ये present participle के रूप में हो गया, ठीक, सीइंग ए लायन कामा। अब यहाँ जो लिखा है ही रैन अवे, तो इसको हम इसके बगल में क्या लिखे कि ही रैन और क्या A W A Y away, ran away. तो हो गया कि seeing a lion he ran away. तो इस तरह से दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत मस्त लग रहा होगा, आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, synthesis में आग लग जाएगी। बढ़िया से आप पढ़िए, बस वन बाई वन करके आपको हम वीडियो देते रहेंगे। तो क्या हो गया कि seeing a lion he ran away. तो यहाँ पर क्या है कि देखने के तुरंत बाद कार्य हुआ, तो इस नाते हो गया seeing a lion he ran away. तो ये आपका वाक्य हो गया। अब हम दूसरे वाक्य की तरफ चलते हैं कि राम एट फूड और ही वाश्ड हिज हैंड, कि राम ने खाना खाया और राम ने अपने हाथ को धोया। तो खाना खाने के तुरंत बाद तो हाथ लोग धोते हैं, तो अल्प समय में ही होगा, ऐसा नहीं कि खाना खा लिया इसे पोंछ लिए जो है अब कल हाथ धोएंगे, कल हाथ धोएंगे। तो यहाँ पर जो है क्या है, राम आपका नाउन है, लेकिन ही क्या है, प्रोनाउन है। अभी इसके पहले मैंने फार्मूले में बताया आपको दोस्तों कि अगर नाउन यहाँ है और यहाँ प्रोनाउन है तो नाउन के बदले प्रोनाउन आया है, अर्थात यहाँ पर राम हट गया यहाँ से, एट जो है हमारा एक क्रिया है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है। इसी को जब present participle में बनाओगे तो एट का फर्स्ट फॉर्म होता है ई ए टी ईट। क्या होता है, ई ए टी ईट। ईट में हमने क्या जोड़ा, I N G, हो गया ईटिंग। क्या हो गया, ईटिंग और क्या, फूड, तो हो गया ईटिंग फूड कॉमा। अब यहाँ देखो, यही बात समझना है दोस्तों, गलतियां यही होती हैं, यहाँ पर ध्यान देना। यहाँ जब नाउन था इसी के लिए प्रोनाउन है, तो अब ये प्रोनाउन भी हट जाएगा क्योंकि इसके स्थान पे जो है क्या आएगा, नाउन आएगा। तो ईटिंग फूड था तो उसमें आपने ही लिखा था, लेकिन यहाँ ही नहीं रहेगा। अब ये इसी प्रोनाउन को जो है यहाँ पर ये नाउन ले आएंगे, तो हो गया ईटिंग फूड और यहाँ क्या आ जाएगा कि राम और क्या आ जाएगा, वास्ट। क्या लिखेंगे, राम वास्ट his hand. क्या लिखेंगे, राम वास्ट his hand. तो अब हो गया कि eating food Ram washed his hand. तो जब एक कार्य के तुरंत बाद दूसरा कार्य शुरू होता है दोस्तों, तो ऐसे वाक्य में सिंपल जो है कौन सा सेंटेंस तो बनता है, लेकिन किस नियम से, present participle.